प्रिय दर्शकों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि धनु राशि और लग्न वाले किस तरह के होते हैं, उनका स्वभाव कैसा होता है, जीवन की क्या विशेषताएं होती है जिसके बल पर वह ऊंचाइयां प्राप्त करते हैं, साथ ही कैसा जीवन होता है, यह सब मैं बताने वाला हूं। इसीलिए आप वीडियो के साथ जुड़े रहे, आपको बहुत ही रोचक जानकारी आज प्राप्त होने वाली है। सर्वप्रथम अगर हम धनु राशि के प्रतीक चिन्ह को देखें तो वह एक ऐसा मनुष्य होता है जो हाथ में धनुष लिए हुए होता है। अर्थात यह बताना चाहता है कि जो धनु राशि के होते हैं या धनु लग्न के होते हैं, वह अपने लक्ष्य को निर्धारित करते हैं और फिर उसे प्राप्त करने के लिए निरंतर मेहनत करते रहते हैं। और जीवन में यह भी देखने में आता है कि जो धनु राशि या लग्न के होते हैं वह अपने लक्ष्य भी ऊंचे निर्धारित करते हैं और उन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए बीच में भले ही इन्हें कितनी ही मेहनत करनी पड़े, कितना ही पराक्रम करना पड़े, लेकिन ये उससे पीछे नहीं हटते हैं। मेहनती होते हैं, ऊर्जावान होते हैं, जिसके बल पर अपने ऊंचे से ऊंचे लक्ष्यों को, ऊंचे से ऊंचे लक्ष्यों का ये भेदन कर देते हैं और उन्हें प्राप्त करके ही ये दम लेते हैं। धैर्यवान होते हैं, जिससे ये जीवन में भटकते नहीं हैं। सीधे अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ते रहना, चुपचाप अपना कार्य करते रहना, यही इनका स्वभाव होता है। अन्य लोगों से ना ही जलन का भाव रखते हैं, ना ही ईर्ष्या या द्वेष रखते हैं। इसी के कारण इनके साथ जो रहने वालों की संख्या होती है, इनके साथ जो जुड़ने वालों की संख्या होती है, वह भी अधिक देखने को मिलती है। यह अपने चाहने वालों के साथ तो प्रेम से रहते ही है, लेकिन जो इनके शत्रु होते हैं, जो इनके विरोधी होते हैं, उनके साथ भी पूरे प्रेम के साथ और एक अपनापन के साथ यह रहते हैं, जिसके कारण इनके कोई शत्रु भी नहीं बन पाता है और जो बनते हैं वह शीघ्र ही इनके पास स्वयं आ जाते हैं। और इनके इसी गुण के चलते समाज में भी इनका एक विशेष स्थान होता है, विशेष मान सम्मान होता है। यह ऊर्जावान तो होते ही है, हंसमुख स्वभाव के भी होते हैं। सभी को प्रसन्न रखना, सभी के साथ अच्छी तरह से बातचीत करना, ये इनका विशेष गुण होता है। और यह भी देखने में आता है कि गुरु जो इनके राशि के स्वामी बनते हैं, वह इन पर अपना विशेष प्रभाव दिखाते हैं और यह ज्ञानी होते हैं, बौद्धिक स्तर इनका बहुत आगे होता है, जिससे ये जीवन में सदैव ज्ञान प्राप्त भी करते रहते हैं।
अध्ययन करना और किसी न किसी चीजों से ज्ञान प्राप्त करते रहना इन्हें विशेष प्रिय होता है और अपने ज्ञान के बल पर ही यह अपना विशेष मान सम्मान स्थापित करते हैं और लोगों के मन में एक ऐसी छवि निर्धारित करते हैं जिसे कोई अन्य भूल नहीं पाता है। और जो भी इनसे एक बार मिलता है वह इनसे जुड़े रहना चाहता है, सदैव इनसे बातचीत करना चाहता है, क्योंकि इनका स्वभाव ऐसा ही होता है, इतना ज्ञानवान होता है या फिर इस तरह का चुंबकीय होता है कि अन्य लोगों को अपनी ओर यह आकर्षित कर ही लेते हैं। लेकिन दयावान भी होते हैं, गुस्सा कभी नहीं करते, अपने अंदर अहंकार नहीं आने देते हैं और अन्य लोगों की सहायता करना, दूसरों के लिए कार्य करना इन्हें विशेष प्रिय होता है और अन्य लोगों की सहायता करके ये स्वयं प्रसन्न रहते हैं। धार्मिक कार्यों में, आध्यात्म के कार्यों में इनकी रुचि अधिक देखने को मिलती है और अपने इन्हीं गुणों के चलते ये जीवन में अन्य लोगों से अलग हटकर कार्य करते हैं। इनके अंदर जो बुद्धिमानी होती है, बौद्धिक स्तर जो इनका होता है वह भी अन्य से अलग नजर आता है और ये जीवन में जो भी कार्य करते हैं वह पूरी तरह से सोच विचार करके और पूरी तरह से उसका प्लानिंग करके, मैनेजमेंट करके ये कोई भी कार्य करते हैं। इसीलिए जीवन में जो परेशानी आनी चाहिए वो नहीं आ पाती है। एक बात इनके जीवन में जो विशेष रूप से देखने को मिलती है वो यह भी रहती है कि यह अपने नियमों के पूरी तरह से कड़ाई के साथ पालन करते हैं। जो नियम इन्होंने अपने जीवन में बनाए हैं, जिस तरह से ये कार्य करना चाहिए, जिस अनुशासन से कार्य करना चाहिए, ये उसी प्रकार से कार्य करते हैं और अन्य लोगों को भी यही प्रयास करते हैं कि अनुशासन के साथ कार्य करवाया जाए, अन्य लोगों के साथ मिलजुल कर और एक सही मार्ग पर आगे बढ़ा जाए। रिसर्च से जुड़ा हुआ कार्य, अध्ययन या फिर पढ़ाई आदि से जुड़ा हुआ कार्य इन्हें विशेष अपनी ओर खींचता है और इसी में इनका प्रयास भी यही रहता है कि अन्य लोगों को भी ज्ञान बांटते चले और अन्य लोगों की भी जो सेवा हो सकती है वह करते चले। यही कारण है कि इनके जो शत्रु होते हैं वह भी बहुत कम होते हैं या फिर लगभग न के बराबर ही इनके शत्रु देखने को मिलते हैं, क्योंकि इन्हें जब गुस्सा भी आता है तो यह किसी से झगड़ा या फिर हाथापाई नहीं करते हैं। इनका स्वभाव बस इतना ही रहता है कि किसी से अगर इनका झगड़ा हो जाए तो यह केवल उन्हें ताने मारकर या फिर कुछ बोल करके चुप हो जाते हैं। किसी का अहित करना, किसी का नुकसान करना, किसी को ठगना ये इन्हें नहीं आता है। बहुत ही सरल हृदय के होते हैं और सभी के साथ प्रेम करने का ही इनका विशेष स्वभाव होता है।
और अपने इन्हीं गुणों के चलते यह सभी के आदर्श भी बन जाते हैं। अन्य लोगों को मार्ग दिखाना और मार्गदर्शक की तरह कार्य करना, यह भी इनके स्वभाव में निहित होता है। इनके इन्हीं विशेष गुणों के साथ इनका जो अनुशासन होता है, इनका जो दयावान एक स्वरूप होता है, वही इन्हें सामाजिक क्षेत्रों में अधिक रूप से जोड़ता है। और यह समाज के लिए कार्य करना, सामाजिक रूप से एक्टिव रहना, यह इन्हें भी पसंद होता है। राजनीति में भी अगर यह जाते हैं तो वहां पर भी ऊंचाइयां प्राप्त करते हैं। प्रशासनिक सेवाओं में, सरकारी नौकरी में यह अच्छे उच्च पदों पर जा सकते हैं, क्योंकि इनका बौद्धिक स्तर भी अच्छा होता है, ज्ञान की मात्रा भी अच्छी होती है और इनके गुण भी कुछ इसी प्रकार के होते हैं कि जीवन में निरंतरता के साथ ये आगे बढ़ते जाते हैं। अन्य लोगों को ना ही नुकसान पहुंचाना और ना ही किसी का बुरा चाहना, और इसी गुण के साथ ये आगे बढ़ते रहते हैं, निरंतर मेहनत करते रहते हैं। अग्नि तत्वीय राशि होती है तो ऊर्जा भी अच्छी देखने को मिल जाती है। इसलिए जब कार्य में लगते हैं तो अन्य सभी बातों को भूलकर केवल कार्य के प्रति ही आगे बढ़ते हैं और उसी में इनके लगन के चलते ये सभी प्रकार की ऊंचाइयां, मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा सब प्राप्त कर लेते हैं। और उसमें भी यह ऐसा नहीं चाहते कि जीवन में केवल आनंद लिया जाए या केवल सुख और भोग का विलास किया जाए। यह अन्य लोगों की सहायता करना चाहते हैं। इसके चलते इनका यह जीवन तो अच्छा होता ही है, आगे आने वाला जीवन भी या फिर परम गति को भी यह अवश्य से प्राप्त करते हैं। इसीलिए अगर देखा जाए तो धनु राशि और लग्न वाले एक विलक्षण प्रतिभा के धनी होते हैं और अपने सभी सरल गुणों के चलते, अपने विशेष गुणों के चलते यह जीवन में एक अच्छा जीवन व्यतीत करते हैं और सभी के लिए आदर्श बनकर रहते हैं। इस प्रकार धनु राशि और लग्न वालों में ये सभी प्रकार के गुण देखने में आते हैं। आपके जीवन पर इनमें से कितनी बातें लागू होती है, आप वीडियो में कमेंट करके अवश्य से बता सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप इसे लाइक भी करें, अन्य लोगों तक भी शेयर करें। मिलते हैं आपको फिर किसी ऐसी ही रोचक वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।